जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 23 और 24 फरवरी 2023 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे होंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। दोस्तों जानते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा और कौन से योग बनेंगे। बात करते हैं सबसे पहले 23 फरवरी 2023 के पंचांग के बारे में। तो फागुन माह का शुक्ल पक्ष का गुरुवार का दिन होगा। चतुर्थी तिथि अगले दिन सुबह एक बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगी, फिर पंचमी तिथि शुरू हो जाएगी। शुभ योग रात आठ बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा, इसके बाद शुक्ल योग शुरू हो जाएगा। रेवती नक्षत्र अगले दिन सुबह तीन बजकर पैंतालीस मिनट तक होगा, फिर अश्वनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कुंभ राशि में विराजमान होंगे, चंद्रदेव सुबह तीन बजकर पैंतालीस मिनट तक मीन राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद मेष राशि में गोचर कर जाएँगे, यानी आपके पंचम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे, जहाँ से चंद्रमा की दृष्टि आपके लाभ भाव पर होगी, एकादश भाव पर, तो समय काफी अनुकूल होगा। राहुकाल का समय दोपहर दो बजे से तीन बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग सहित चार शुभ योगों में विनायक चतुर्थी होगी, जो कि भगवान गणेश जी को समर्पित होती है। इस दिन विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है और इस दिन चंद्रमा देखना वर्जित माना जाता है। इस बार विनायक चतुर्थी व्रत के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग के साथ साथ चार शुभ योग बन रहे हैं, जो आपके सभी कार्यों में शुभ फलदायी साबित होंगे। और इस दिन भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे, सभी मनोकामनाएँ पूर्ण होंगी। विनायक चतुर्थी पर सर्वार्थ सिद्धि योग, द्विपुष्कर योग, शुभ योग, शुक्ल योग और रवि योग का निर्माण हो रहा है, जिससे इस दिन का महत्व और बढ़ जाता है। तो ऐसे में यह समय आपके लिए खास बदलाव देने वाला होगा, समय काफी अनुकूल साबित होगा। इस दौरान आप अपने मित्रों के साथ, परिवार के साथ आनंदमय जीवन व्यतीत करेंगे और जीवन में कुछ अच्छे बदलाव महसूस करेंगे। अतीत को छोड़कर वर्तमान को अपनाने की कोशिश करेंगे और ये वो समय होगा जब आप अपनी उपलब्धियों के लिए जश्न मनाते हुए नजर आएँगे।
इस दौरान आपको अपने सहयोगियों की या समूह की आवश्यकता पड़ेगी। उन्हें प्रेरित करके एक सामूहिक मीटिंग के लिए बुलाएँ, उन्हें साफ साफ बताएँ कि आप उनसे क्या आशा रखते हैं और उन्हें अपना काम करने में सहयोग दें। उनके अच्छे काम के लिए शाबाशी भी दें। इससे आपको और आपके समूह के लोगों को फायदा होगा। इस दौरान आपका प्रतिरक्षा तंत्र कुछ कमजोर हो सकता है, तो ऐसे में बीमार होने से पहले आवश्यक दवा आदि का ध्यान रखें। बैंक से जुड़े लेन देन करते समय भी सावधानी रखें। सामाजिक गतिविधियों में आपकी सहभागिता होगी। आपका आपके ऊपर मानसिक दबाव भी होगा। कार्य क्षेत्र में परिस्थितियाँ आपके पक्ष में होंगी, जो आपको अच्छा फल देगी। कार्य का बोझ अधिक होने से परिवार को समय कम दे पाएँगे, जिससे परिवार के लोग आपसे नाराज हो सकते हैं। बात करें 24 फरवरी 2023 की, तो फागुन माह का शुक्ल पक्ष का शुक्रवार का दिन होगा। पंचमी तिथि अगले दिन सुबह बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगी, फिर षष्ठी तिथि शुरू हो जाएगी। शुक्ल योग शाम छह बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा, इसके बाद ब्रह्म योग शुरू हो जाएगा। अश्वनी नक्षत्र अगले दिन सुबह तीन बजकर सत्ताईस मिनट तक होगा, इसके बाद भरणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कुंभ राशि में विराजमान होंगे, चंद्रदेव मेष राशि में विराजमान होंगे। राहुकाल का समय सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप अपने चारों तरफ के लोगों के बर्ताव के कारण थोड़ा सा चिड़चिड़े हो सकते हैं। आपके प्रिय का प्यारा बर्ताव आपको खास होने का अनुभव कराएगा। इन लम्हों का पूरा आनंद आप उठाएँगे। मशहूर लोगों से मेलजोल आपको नई योजनाओं और आइडिया सुझाएगा। इस दौरान जीवन साथी की ओर से पूरा सहयोग मिलेगा और जीवन साथी के साथ अच्छे रिश्ते होंगे। एक दूसरे के साथ प्रेम भाव बढ़ेगा और अच्छा समय व्यतीत करेंगे। पंचम भाव में स्थित चंद्रमा आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा और यह समय छात्रों के लिए बेहद अनुकूल होगा। प्रेम जीवन जी रहे लोगों को विवाह के योग बनेंगे और नव दंपति को संतान प्राप्ति के योग बनेंगे और जिन्हें पहले से ही संतान है, संतान की ओर से कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, जिससे घर में खुशी का माहौल होगा। चंद्रमा की दृष्टि आपके लाभ भाव पर होगी, जो अचानक से आपको लाभ देगी। इस दौरान मित्रों का भी सहयोग मिलेगा, तो समय काफी अनुकूल होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक।